नवश्कार दोस्तों एक फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत हैं और हम आपके लिए लेकिया है एक न्यू डियाइवाई ये पाने की बोटल थी जो तूट गई थी मैंने सोचा चलो क्योंने इसका यूज किया जाए तो मेरे पास ये पेंट जो है जरूर आई जाती है और उसको भी जो एप पेंट करने का बहुत ज्यादा शोग रहता है जब भी मैं कुछ करूं तो उसे भी वही करना होता है तो ऐसा करते करते जो मेरा पेंट है वह कंप्लीट होने वाला है यह देखो यह मुझे ग्रैप्स किला रही है आप भी अपनी कोई भी बोटल है जो फेस्ट है उसका यूज कर सकते हैं फिर यहां पर मेरे माइंड में जो भी डिसाइन आता है वो मैं ड्रो करती गई मैंने ऐसे ही लाइनिंग टेड़ी मेड़ी लाइन किस दी अगर आपको अच्छी पेंटिंग आती है तो आप इस पे बहुत अच्छी पेंटिंग किजिए मेरे माइंड में जो भी आता गया मैं ऐसे ही लाइन किस दी गई और प्लास में देखना फिर इसका जो लूप दिखाए देगा बहुत ही खुपसूत लगने वाल है सिंपल सी लाइनिंग क कि मैंने वाइट पेंट ए उसके साथ चोटे चोटे डोट जो है वो लगा दिये कि मुझे खाली सा लग रहा था वही वहीं पे मैंने ये डोट लगा दिये और फिर वाइट पेंट से ही मैंने जो है बार ड्रो के ऐसे आप भी जो भी कुछ रखा हुआ होता है उस पे अपनी माइन के कोडिंग डिजाइन कीजिए और उसको खुबसुरत बनाएए यह देखो बिल्कुल ऐसे लगेंगे कि जैसे बार्ड है जो मैं ड्रोग गया तो मेरे माइन में ऐसा कुछ नहींता है ऐसे ही टिक का निजान किया और यह देखो फिर एक बार्ड की शेप आगए इसमें और मैंने इसमें नीचे से होल किये हैं क्योंकि मैं इसे एक प्लांटर बनाना चाहते हैं और यह बोटल के डगका ना वह मैंने नीचे लगा दिये तक यह जमीन पर ना रखी जाए क्योंकि जहां भी जमीन पर रखी जाती है ना वहां से जो है फॉर्स बहुत ही गंदा दिखाई देता है यह मेरे जो प्लांटर थे वह छोटे से पोट में लगे हुए थे और ग्रो नहीं कर रहे थे इसलिए मैंने यह बड़े प्लांटर का यूज किया है ताकि जो फ्लावर है बहुत ही सुनना लगे और जल्दी ग्रो करेंगे बड़े प्लांट में यह और ऐसे ही आप भी जो अपने घर पर जो ऐसे चोटे जो पोट रहते हैं उनको बड़े प्लांटर में ट्रांस्वर कीजिए ताकि वो अच्छे से गरो कर सके और हाँ आपको मेरा यह आइडिया गैसा लगा तो प्लीज कोमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना और यदि आपको हमारे वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना फिरते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थेंक यू